लड़कियों को तुमने बैपार करना सीख लिया है कि लड़कियों को वैपार करेंगा या जिसकी जिंदगी, कल उसकी जिन्दी बरबात करते फिर हो गया कहते हैंना कि राजपूत कहते हैं हम बहुत अपने धर्मी के पक्के होते हैं एक राजपूत नहीं दूसरे राजपूत का गला काट लिया, तो गल्ट बाद है ना, मैं उन राजपूत भाईों से भी यही कहना चाहूंगी, कि आपके, मैं यह नहीं कहते हैं, सारे राजपूत भाई गलत है, मैं अगर मेरी कोई भी सब्द गलत लगे उनको, तो मैं हाथ जोड़ के निवेदन करना चाहूंगी, कि मुझे गलती मैं एक्सेप्ट करती हूं, पर मैं यह जरूर बोलना चाहूंगी, कि एगर आपके हिराजपूत भाई ने आज एक लड़की साथ गलत कर दिया, तो आप क्या चाहोगे, उसको सजा मिले या ना मिले, वो आपके हाथ मुझे वहाँ जम्बू जाना है, मम्मी की फंगस की दावा लेने, और फोन बन रही है, फोन अन करता, बंद करता, रिकॉर्डिंग डाल देता, बाबू कला हूंगा, परसो हूंगा, ऐसे करते करते, उननीस तारिक को फिर इसने रिलाज्ट रिकॉर्डिंग डाली, मैं बह होने बुलाम तो उसके पास तो एक ही फोटो है, हम बोल देंगे, एडिट की हुई है, फिर मैं यूपी पहुंची लड़की के घर पता करते करते, क्योंकि उसकी भी लाइफ का सवाल है, मेरी तो लाइफ खराब होई गई है, क्योंकि एक और औरत कदर समझ सकती है, तो मैं उसके घर जब लड़की के घर पहुंची, वहां उसकी फैमिली बहुत अच्छी है, उसके भाई ने सपोर्ट किया, उन्हें अच्छे से बैठाला, फिर मैंने उनको कागल दिखा, फिर इनको बुलाया गया वहां पर यह वहां गया नहीं, अगर यह सच्छे थे तो इनको पहुचना चाहिए था ना, क्यों नहीं पहुचे यह, सुबं के फैमिली से, जब सुबं के फोन का पैसा मैं भर रही हूँ, जो सुबं को मैंने दिलाया है, वो मैं वो पैसा भी मैं ही भर रही हूं, हर चीज का तो मैं इस से 15 लाग की मैं क्यू डिमांड दो 2017 से मैं उनसे अलग ही रह रही हूँ तो 2018 में शुबं मेरे लाइफ में है, और सुबं को पूरी सच्चाई पता होते हुए, तो वो मैंने उसे कोई जब जस्ती नहीं की थी, ना उसकी पैमिली से कोई जब जस्ती की थी, कि सुबं मेरे पास जाता था, तो मैंने कोई सुबं से जब जस्त तो ये कहते हैं कि यूपी वाली नहीं लाते ना तो दिल्ली वाली लाते अब तो हम तीसरी लेके आएंगे